हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
मैं दर्शकों को बता देना चाहती हूं कि रिया से पूछताछ अभी होनी है। rhea chakraborty इस वक्त तीसरे फ्लोर पर ncb दफ्तर के इंतजार कर रही हैं। rhea chakraborty के साथ वहां चार और किरदार मौजूद हैं, लेकिन अब तक rhea chakraborty से पूछताछ शुरू नहीं हुई है क्योंकि दोनों अधिकारी इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स वहां पर नहीं पहुंचे जिनको पूछताछ के लिए आज का दिन मुकर्रर किया गया है। वो दो अधिकारी है KPS Malhotra जो दिल्ली से पहुंचे हैं और दूसरे अधिकारी है समीर वानखेड़े जो इस वक्त वहां पर नहीं है, वो कोर्ट में मौजूद है। वो चाहते हैं कि दीपेश सावंत का, का की जो रिमांड है वो ncb को मिल जाए। 40 मिनट से ऊपर हो चुके हैं, rhea chakraborty इंतजार कर रही है। आज उनको कड़े सवाल ncb के अधिकारी पूछेंगे, लेकिन हो सकता है कि इस वक्त दोनों अधिकारी नहीं पहुंचे हैं। फिर मैं बता दूं, अगर आपको कहीं किसी चैनल पर यह जानकारी मिल रही है कि rhea chakraborty से पूछताछ शुरू हो चुकी है तो वो गलत है। पूछताछ अभी rhea chakraborty से शुरू नहीं हुई है। हो सकता है कि कुछ फॉर्मेलिटीज इस वक्त rhea chakraborty से करवाई जा रही हो, रजिस्टर में सिग्नेचर्स उनके लिए जा रहे हो, उनको इंतजार करवाया जा रहा हो, लेकिन अभी दोनों अधिकारी KPS Malhotra और समीर वानखेड़े ncb के बिल्डिंग में मौजूद नहीं है। मनोज मेरे सहयोगी और डिटेल में आपको जानकारी दे देंगे। मनोज, मनोज पहले आप ये बता दीजिए कि दोनों अधिकारी इस वक्त वहां पर मौजूद है कि नहीं, और उसके बाद किला कोर्ट जहां पर दीप, समीर वानखेड़े पहुंचे हैं दीपेश सावंत को लेकर, वहां मेरे सहयोगी मृत्युंजय मौजूद है। वो एकदम क्लैरिटी के साथ आपको बता देंगे कि उनमें से एक अधिकारी केपीएस और समीर में से एक अधिकारी तो वहां पर मौजूद है। मृत्युंजय, सुन सकते हैं मुझे?
जी बिल्कुल, आपकी आवाज आ रही है। मैं इस वक्त किला कोर्ट पर हूँ, एस्प्लेनेड कोर्ट, और आपको यहाँ पे तस्वीरें दिखा दूं। दीपेश सावंत को लेकर यहाँ पे टीम थोड़ी देर में निकलेगी क्योंकि लगभग सुनवाई पूरी हो चुकी है और थोड़ी देर में जानकारी आ जाएगी कि क्या ncb रिमांड दीपेश सावंत की मिली है या नहीं और कब तक की मिली है। लेकिन आप देखिए, वो आप सफेद गाड़ी जो हम तस्वीरों में दिखा रहे हैं वही KPS Malhotra की गाड़ी है और जो जिस अधिकारी का आप जिक्र कर रही हैं वो इस वक्त यहाँ किला कोर्ट में मौजूद है। वो जो सफेद रंग की गाड़ी आपको तस्वीरों में दिख रही है इस वक्त, ये उन्हीं की कार है जो कि किला कोर्ट के प्रीमाइसेस में लगाई गई है, जहां से दीपेश सावंत निकल कर आएगा। उसी के थोड़ा सा आगे एक इको कार आपको नजर आएगी जिसमें आरोपी दीपेश सावंत को लाया गया था और इसी कार में उसे वापस निकाला जाएगा। जो हमें जानकारी मिल रही है, आज आपको बता दें एक बड़ा अपडेट कि आज कोर्ट में मीडिया कर्मियों को अलाउ नहीं किया गया है। ऐसे पर जो मीडिया कर्मी है वो कोर्ट के अंदर नहीं है, सिर्फ जो सीमित लोग हैं वही लोग कोर्ट के अंदर दाखिल हुए।